Wisdom capsule message by Sirshree छोटे संदेश, गहरे संकेत।
हर बच्चा देखोगे बहुत एक्सपेरिमेंट करता है सुबह से लेकर रात तक। क्यों? क्योंकि उसे लगता है कि मैं अपूर्ण हूं, मुझे कुछ प्राप्त करना है। मगर बड़े होकर उसके एक्सपेरिमेंट बंद हो जाते। क्यों बंद हो गए? क्योंकि आजू बाजू में सभी लोगों ने उसे अपनी ट्रेनिंग दे दी, उसके एक्सपेरिमेंट बंद हो गए। अब वो जो खुल रहा था, जो प्रयोग कर रहा था, हर दिन कम से कम डेढ़ सौ प्रयोग कर रहा था, वो प्रयोग बंद हो गए। कभी कुर्सी पर खड़े होकर छलांग लगाने की कोशिश करेगा, आप पूछोगे ऐसा क्यों कर रहा है, तो उसको आश्चर्य होगा, अरे क्यों न करें। कुछ एक्सपेरिमेंट्स करके देखना बहुत आवश्यक है, कुछ प्रयोग हो, नई चीज को स्वीकार करके देखे, मगर बड़े होकर फिर वह विचार शक्ति, वाक्य शक्ति, विवेक शक्ति बंद हो जाती है। फिर से वह विवेक शक्ति जागृत हो, हम प्रयोग करके देखें। जब मन परेशान हो प्रयोग करके देखे, जब चिंता आए, डर आए, प्रयोग करके देखे, तो आश्चर्य होगा कि हम खामखा कितना दुख भोग रहे हैं जो दुख भोगने की आवश्यकता नहीं है। फिर से बच्चा बनना उस अनुभव के आधार पर बड़े होकर फिर हम वापस कभी बच्चे नहीं बनते। सेल्फ रियलाइजेशन यानी क्या? फिर से वह अनुभव प्राप्त करना जिस अनुभव में बच्चा है, सुबह से लेकर रात तक वो खेलता है और जैसे ही थक गया, बोर हुआ कि सो जाता है, और नींद में फिर वही अनुभव चल रहा है। कौन सा अनुभव? आनंद का। और आप जानते हैं कि सभी नींद करना चाहते हैं, आपको एक भी इंसान नहीं मिलेगा पृथ्वी पर जो कहे मैं सोना नहीं चाहता, नींद करना नहीं चाहता, गोलियां ले लेकर भी लेना चाहता है, क्योंकि उस वक्त कौन सा अनुभव चल रहा है। उस वक्त शरीर का एहसास गायब हो गया है, सारे विचार जो है समुंदर की लहरों की तरह समुंदर के अंदर चले गए हैं और समुंदर शांत है। और घंटों उस अवस्था में हम पड़े हैं और कोई एहसास नहीं, मगर सुबह कहते बड़ा मजा आया, यानी वहां पर जागृति थी, मगर जिस तरह से हम कल्पना करते हैं वैसी नहीं थी, जैसी हमारी मान्यता है वैसी नहीं थी। क्योंकि जैसे शब्द हमारे अंदर बैठे हैं वैसे ही हम सुनते हैं और सही नहीं सुन पाते, तो एक समय जाता है सही सुनने में। नहीं तो सेल्फ रियलाइजेशन या अनुभव जो आपके अंदर है वह हेयर एंड नाउ है, यानी अभी है, यही है। अगर आपको कहा जाए अब अंदर जाकर देखो उस अनुभव को, तो ये नहीं कर पाएंगे। कारण एक कल्पना लेकर अंदर जाओगे, एक मान्यता लेकर अंदर जाओगे, एक पिक्चर बनाकर अंदर जाओगे और कहोगे कुछ नहीं था, अंधेरा ही था, आंख बंद की सिर्फ अंधेरा था, कुछ भी नहीं था। मगर वो अंधेरा किस प्रकाश में दिखता है, वो अंधेरा भी आपने जाना तो किस प्रकाश में जाना। अंधेरा जानने के लिए भी तो प्रकाश की आवश्यकता है। ऐसा कौन सा प्रकाश है जिसके अंदर अंधेरा और प्रकाश दोनों जाने जाते हैं? वह है तेज प्रकाश। ऐसा कौन सा सत्य है जिसके अंदर सत्य असत्य दोनों जाने जाते हैं? वह है तेज सत्य। ऐसा कौन सा आनंद है जिसके अंदर सुख और दुख दोनों समा जाते हैं? वह है तेज आनंद। ऐसा कौन सा मौन है जिसके अंदर शोर और शांति दोनों समाये हैं? वह है तेज मौन। तो वह जो दो के परे है, जो अभी है यही है, इतना आसान होने के बावजूद भी इतना कठिन बन गया है। कारण क्या है? कारण हम अपने मान्यता के चश्मे से ही देखते हैं। बच्चा माँ के गर्भ में होता है, सुकड़ा होता है, जल्द से जल्द वो बाहर आना चाहता है ताकि पूरा खुले खिले। मगर क्या वाकई वो जीवन में पूरा खिल पाता है, खुल पाता है? जब कोई बूढ़ा मर जाता है तो लोग उतना दुखी नहीं होते जितना एक बच्चे के मर जाने के बाद। कारण सभी जानते हैं वो बच्चा पूरा नहीं खुला और खिलना था, क्योंकि आप उसकी बड़े होने की अवस्था समझ सकते हो, इसलिए दुख ज़्यादा होता है। मगर आंतरिक रूप से कितने लोग पृथ्वी पर पूर्ण खिलकर खुलकर मरते हैं, देखोगे कि सुकड़े सुकड़े ही जीकर मर जाते हैं, क्योंकि उन्होंने सत्य नहीं जाना। जब सत्य जाना तो वो खुल गए, उनका विकास होने लग गया, जो संभावना थी वो खुलने लग गई। एक बीज में कितनी संभावना है खुलने की। एक बीज को अगर आप रास्ते पर डाल दो, वो उसी दिन सड़ जाएगा, धूप में जल जाएगा। उसी को पथरीली जमीन में डालो, थोड़ा बाहर आएगा, जल जाएगा, क्योंकि उसकी जड़ अंदर नहीं जाएगी। पथरीली जमीन है। फिर उसी को एक अच्छी जमीन दे दो, मगर चारों तरफ कांटों की झाड़ियां दे दो, तो क्या होगा? विकास तो होगा, मगर कांटों में उलझ जाएगा। गलत संगत में कोई है, अच्छी जमीन मिली तो भी उसका विकास उतना नहीं होता। तो कांटों की झाड़ियां भी नहीं चाहिए, सही जमीन भी चाहिए, फर्टिलाइजर चाहिए, धूप छांव चाहिए, पानी चाहिए, तब वह पौधा उतना खुलता है जितना खुलना चाहिए। और अगर उसके साथ कोई माली भी मिल जाए, ऐसा कोई बीज जिसको सही जमीन भी मिली, खाद्य पदार्थ भी मिला, पानी धूप छांव भी मिली और माली भी मिला, तो क्या हुआ? उसका पूर्ण विकास हुआ, पूरी संभावना खुली। इंसान को क्या यह सब कुछ मिल रहा है? अगर वो अपने आप से पूछे कि तुम्हारे अंदर डर, चिंताएं जो है, ये निकालने के लिए कोई है, कोई ज्ञान देने वाला हमारे पास है, कोई मार्गदर्शन करने वाला, मान्यता की तरफ इशारा करने वाला कि ये जो तुम मानकर बैठे हो ये धोखा है, इससे बाहर उठो। सत्य जो सीधा हमें बताया जाए कि ये सत्य है और अब तुम वह अनुभव कर सकते हो क्योंकि वो अभी भी है, कहीं गया नहीं है। सिर्फ तुम्हें वो देखने की कला आ जाए, मान्यताओं को बाजू में रखकर सीधा सीधा देखने की कला मिल जाए, वह Tejgyan मिल जाए, तो फिर आप देखोगे कि आनंद इसी क्षण है, हियर एंड नाउ, अब भी है, अपना होना अब भी है, आप हो अब भी हो, अब भी वो आनंद हो सकता है। कोई आपको मिलता है जो आपको कहता हो कि मैं आनंदित हूं अपने होने की वजह से, मैं हूं इसलिए आनंद है। वरना हर एक सोच रहा है आनंद तो किसी कारण से होना चाहिए, प्रमोशन मिलेगा मैं खुश होऊंगा, इंगेजमेंट होगी मैं खुश होऊंगा, रिजल्ट आएगी पास होऊंगा मैं खुश होऊंगा, कुछ होगा तो मैं खुश होऊंगा। अब भी नहीं हो सकता, मगर अब भी खुशी का कारण अब भी है। अगर समझ में आ जाए अपना होना, अपना होना शरीर समझ रहे हो तो कोई खुशी नहीं है। मैं ये शरीर हूं, कोई खुशी नहीं होगी आपको। मगर जो तुम हो वो समझ में आए तो अब भी आनंद शुरू हो जाए, तो वह आनंद अब भी शुरू हो जाए, क्योंकि सभी दुखों से बाहर आ जाओगे। पेट में बच्चा सुकड़ा होता है, वो बाहर आना चाहता है, खुलना चाहता है। हमारे अंदर भी कुछ खुलना चाहता है। क्या हम खुलने को तैयार है? कुछ प्रयोग करने को तैयार है? हमारी विचारधारा किस तरह की है?
और सुबह से लेकर रात तक सारे काम काज करते हुए उस अनुभव पर स्टेबलाइज हो जाए, उस अनुभव का आनंद लेते हुए काम करे। अगर कोई ऐसी अवस्था है, अगर कोई ऐसी अवस्था दुनिया का एक इंसान प्राप्त कर सकता है तो सभी की संभावना है। तो आपकी जो संभावना है आनंद प्राप्त करने की, खुलने की, खिलने की, पूर्णता प्राप्त करने की, वो जल्द से जल्द आपको मिल जाए।
इस विषय पर और विस्तार से मार्गदर्शन पाने के लिए आप इस वीडियो का लाभ ले सकते हैं, जिसकी लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई है। इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही अपने अभिप्राय हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारे happy thoughts tejgyan और Sirshree Tejgyan चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट अपडेट्स सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं। धन्यवाद।